नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। DSSSB की तरफ से आज छह दिन के बाद नई UPDATE आई है निकल के, जरूर और सबसे पहले देखें। हाँ जी दोस्तों, बिल्कुल अभी अभी आज शाम चार बजे डेट है बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, तीन नए नोटिस जारी किए गए हैं DSSSB की तरफ से। बिल्कुल विस्तार से आपके साथ शेयर करेंगे, आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिए और DSSSB की लेटेस्ट UPDATE पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहली UPDATE और बड़ी खुशखबरी आई है निकल के बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस आज की डेट में सप्लीमेंट्री रिजल्ट नोटिस नंबर तेरह सौ सत्रह के माध्यम से डास ग्रेड फोर पोस्ट कोड दो बटे सत्रह में काफी सारे कैंडिडेट्स का और सिलेक्शन कर लिया गया है इस सप्लीमेंट्री रिजल्ट नोटिस के माध्यम से। तो आप देख लीजिएगा यहाँ पे अनरिजर्व्ड कैटेगरी से इन बाईस कैंडिडेट का और यहाँ सिलेक्शन हो गया है, ओबीसी कैटेगरी से ग्यारह कैंडिडेट का, एससी कैटेगरी से पाँच और एसटी कैटेगरी से ये चौदह कैंडिडेट है जिनका सिलेक्शन कर लिया गया है। Ex serviceman, sports person, OH और वीएच से वेटिंग पैनल में कोई कैंडिडेट नहीं था तो इसलिए और सिलेक्शन नहीं किए गए हैं। तो ये दोस्तों बड़ी UPDATE आ गई है डास ग्रेड फोर से जुड़ी हुई और जो इनकी कट ऑफ है वो है अब कुछ इस प्रकार से: अनरिजर्व्ड एक सौ छियालीस पॉइंट आठ आठ, ओबीसी एक सौ पैंतीस पॉइंट नौ तीन, एससी एक सौ इकतीस पॉइंट तीन पाँच, एसटी चौहत्तर पॉइंट आठ सात, एक्स सर्विसमैन छिहत्तर पॉइंट तीन छः, स्पोर्ट्स चौंसठ पॉइंट एक आठ, ओ एच की एक सौ एक पॉइंट सात तीन, एच एच की पिचहत्तर पॉइंट एक तीन और वी एच की पैंसठ पॉइंट आठ तीन। और इसी से जुड़ा हुआ एक ये रिजेक्शन नोटिस जारी किया गया है, कैंडिडेचर कैंसलेशन नोटिस नंबर तेरह सौ पंद्रह आज की ही डेट में ग्रेड फोर डास दो बटे सत्रह से। एक ये कैंडिडेट हैं जिनका रिटन एग्जाम किसी ने दिया था और स्किल टेस्ट किसी ने दिया था, तो अलग-अलग कैंडिडेट बैठे थे दोनों एग्जाम में, इसीलिए कैंडिडेचर रिजेक्ट किया गया है। और इसी तरह से जुड़ा हुआ इसी पोस्ट कोड का रिजेक्शन नोटिस जारी किया गया है, नंबर है तेरह सौ सोलह, आज की ही डेट में जारी किया गया है। तो यहाँ ये देखिए एक ये कैंडिडेट हैं जिनके ये रोल नंबर हैं, ओबीसी कैटेगरी से इनका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया गया है, रीजन रिमार्क्स में दे दिया गया है, काफ़ी बड़ा रीजन है, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी तक ये तीन नई UPDATE आई हैं आज की डेट में DSSSB की तरफ से, जो आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई गई। इसके बाद जो नई UPDATE आएंगी वो भी आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराएंगे, उसके लिए कर लें चैनल को सब्सक्राइब। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे करें लाइक और शेयर। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।